Hello friends, welcome back to our channel. तो आज हम यहाँ पर पुरानी साड़ी से ये बहुत ही खूबसूरत सी dress बनाना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए ये पुरानी साड़ी मैंने यहाँ पर ली हुई है। इस साड़ी में इस तरह का बॉर्डर लगा हुआ है, मोती लगी हुई है, मोती वाली लेस जो आती है वो लगी हुई है चारों तरफ, और यहाँ पर फॉल भी लगा है। तो सबसे पहले हमको जो है इस फॉल को निकाल देना है। तो धागे कट करके आप जो है फॉल को आराम से निकाल लीजिए, क्योंकि फॉल को धीरे धीरे ही निकालना होता है, वरना वो जो है वो खिंच जाती है साड़ी। तो इस तरीके से थोड़े थोड़े से करके आपको जो है फॉल को पूरी तरह से निकाल देना है। ये फॉल दोबारा यूज़ हो जाती हैं क्योंकि ख़राब नहीं होती हैं ये, तो आप किसी और साड़ी में इस फॉल को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम जो है सबसे पहले फॉल को निकाल लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हम हमारे लेस लगी हुई है इसको भी हमें इस तरीके से निकाल देना है। तो हम पहले साड़ी में से लेस और फॉल दोनों निकाल करके अच्छे से साड़ी को अलग कर लेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैंने सारी लेस को इस तरीके से निकाल लिया। अब हमारे पास एक प्लेन फैब्रिक बचा है। ये देखिए लेवेंडर कलर में ये फैब्रिक है, ये हमारे पास प्लेन फैब्रिक बचा है। तो अब हम है इसे अलग अलग कर लेते हैं क्योंकि ये पूरे छः मीटर की होती है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है मैं पहले ही सवा दो मीटर फैब्रिक अलग कर रही हूँ। सवा दो से ढाई मीटर तक आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले सवा दो मीटर फैब्रिक अलग कर लिया। उसके बाद हम इसमें प्लाजो की cutting करेंगे और बाकी बचे हुए फैब्रिक में हम टॉप पार्ट बनाएंगे। तो यहाँ पे बॉटम पार्ट बनाने के लिए मैं पहले फैब्रिक को दो फोल्ड में करूँगी। इस तरीके से दो फोल्ड में आपको बराबर करना है। उसके बाद आपको इस तरीके से फोल्ड करना है। तो आप पहले पीको को रिमूव कर दीजिए। अगर पीको वाला हिस्सा आप रखते हैं तो साड़ी में सिकुड़न आती है, वो सेट नहीं होता। ये देखिए मैंने पीको को काट के अलग कर दिया। उसके बाद जो है हम इसको इस तरीके से ट्रायंगल में बिछा लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे प्लाजो cutting करेंगे। तो प्लाजो cutting करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ कमर से आपको 10 इंच या 11 इंच जितने आपको चौड़ाई चाहिए। यहाँ पर 40 इंच का साइज़ का मैं बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे 11 इंच चौड़ाई लिया है। 11 इंच पे पहले गोला बनाया। उसके बाद जितनी लेंथ आपको यहाँ पे चाहिए, मुझे 36 लेंथ चाहिए, तो 36 पे मैंने पहले मार्क कर लिया। उसके बाद पूरा आपको पकड़ के जितना आ रहा है उस हिसाब से यहाँ पर आपको गोलाई में निशान लगा देना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने गोलाई में निशान लगा दिया। उसके बाद हम आसन का निशान लगा लेंगे। आसन मैं यहाँ पे बारह इंच पे ले रही हूँ और इस तरीके से आपको मिला लेना है और इसे कट कर देना है।
देखिए नीचे वाला हिस्सा जो था उसमें हमारे जोड़ आ रहा है, तो जो हमारा एक्स्ट्रा बचा हुआ फैब्रिक है उसको हमें इस तरीके से मिलाना है और जितना हमारी लेंथ आ रही थी उतनी लेंथ पर ही इसको निशान लगा के एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें कट कर देना है। यहाँ से देखिए मैंने कट कर दिया। उसके बाद हम ऊपर से कमर वाला पोर्शन भी कट कर देंगे और ये हमने आसन वाला पोर्शन भी ऐसे कट कर दिया। तो यहाँ पर ये देखिए, अब मैं लाइनिंग फैब्रिक ले रही हूँ। लाइनिंग फैब्रिक को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ डबल में, लेंथ में। जितना मुझे बॉडी के लिए चाहिए उतना ही मैंने यहाँ पे निकाला है। बारह इंच चौड़ाई यानी चौबीस इंच के मैंने यहाँ पे ये देखिए फैब्रिक निकाल लिया। अब हम पहले बॉडी cutting कर लेंगे। बॉडी cutting करने के लिए मैं ले रही हूँ ऊपर से साढ़े पाँच इंच, आर्म होल लिया है मैंने साढ़े छः इंच और फिर गोलाई में निशान लगा के हमें इसे कट कर देना है। तो ये हमारा बॉडी कट गया है। अब जो इसमें नेक लाइन है वो हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम जो पार्ट ले रहे हैं, सबसे पहले हम इसमें आर्म होल की cutting करेंगे। तो पहले अच्छे से बराबर कर लीजिए कपड़े को। उसके बाद आर्म होल की छटाई एक इंच की गहराई देते हुए मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ और मैंने कट कर लिया। उसके बाद हम गला लेंगे। ऊपर से मैंने लिया है ढाई इंच और गहराई मैंने ली है सात इंच। यहाँ पर आपको गला भी कट कर लेना है। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है इस ड्रेस को बनाना। तो यहाँ देखिए, ये मैंने फ्रंट पार्ट पहले कट किया, अब मैं बैक पार्ट की cutting करूँगी। बैक पार्ट के लिए हम उसी गले की cutting को रख के ऊपर का निशान लगा लेंगे। गहराई मैंने यहाँ पे आठ इंच ली है। आपको जितनी गहराई चाहिए और जो शेप चाहिए आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे राउंड शेप ड्रॉ कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे वाला जो हमारा दो मीटर का फैब्रिक एक्स्ट्रा बच रहा था उसको मैंने पूरा बिछा लिया। लेंथ मुझे पूरी चाहिए फोर्टी इंच, तो मैंने यहाँ पे लेंथ ले ली। ऊपर से मैंने कमर लिया है बारह इंच पर और क्रॉच लाइन मैंने ली है साढ़े बारह इंच पर। ढाई इंच का कर्व बनाया है और स्केल से इस तरीके से आपको एक सिंपल प्लाजो शेप में कट कर लेना है। ये देखिए, ऊपर से मैंने कमर जो है वो मैंने कमर का one fourth plus two inch यानी बारह इंच लिया था। अब ये देखिए, ये जो हमने हमारे पास बचा हुआ फैब्रिक था, इसमें अगर हमारा बॉडी निकल जाता है तो हम इसे सेट कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मेरा ये एक, एक बॉडी एडजस्ट हो जा रहा है, तो मैं इसको यहीं पर एडजस्ट करके कट कर लूँगी।
हमारे जो साइड में काफ़ी सारे वेस्टिंग फैब्रिक्स निकलते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें निकल जाती हैं तो इसलिए आपको उन फैब्रिक्स को फेंकना नहीं चाहिए। तो वहाँ पर मैंने जो cutting थी उसमें निकाल लिया। अब हम इसमें से प्लाजो के लिए घेर निकालेंगे। तो ये देखिए जो हमारे पास एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा था उसको भी मैंने डबल फोल्ड करके इस तरह का ट्रायंगल शेप बना लिया है। और अब हम जो है अपना फ्लेयर यानी जो हम ड्रेस बना रहे हैं बॉडी के बाद जो हमारा फ्लेयर है उसको हम बनाएंगे। तो हमारी बॉडी अगर पंद्रह इंच की थी तो यहाँ पर देखिए पंद्रह इंच छोड़ने के बाद जो लेंथ है वो हमें लेना है और ये हमें लेना है कमर का एक चौथाई प्लस हाफ इंच। तो यहाँ देखिए कमर की चौथाई में यहाँ पे आठ इंच या नौ इंच आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो नौ इंच पर मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ। ये देखिए ये जो है मेरा वन फोर्थ आ रहा है कमर की चौथाई। उसके बाद हमें जो लेंथ लेनी है वो हमने यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो ये पूरा मैं फोर्टी वन ले रही हूँ। इस तरीके से आपको फोर्टी वन पर निशान लगा देना है। अब आपको इसे कट कर लेना है। बॉडी हमारी पंद्रह इंच की थी तो घेर जो है हमने लिया है वो हमने पंद्रह इंच माइनस करके ही लिया है। अब यहाँ पर हमारा जो फैब्रिक बच रहा है इसमें हम अपनी जो दूसरी बॉडी का पार्ट था वो वाला भी निकाल लेंगे। यहाँ देखिए मैंने दूसरी बॉडी पार्ट जो है इसको रखना है और आपको कट कर लेना है। अब हमारा दोनों बॉडी पार्ट कट हो गया है और फ्लेयर भी कट हो गया है। तो अब इसे हम स्टिच करना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए ये जो हमने कट किया था इसको हमें भी सबसे पहले एक तरफ के आसन को स्टिच कर लेना है। उसके बाद हमें जो है इस तरीके से फैब्रिक को खोल देना है। ये फ्लेयर में भी हमें एक तरफ के आसन को स्टिच कर देना है। उसके बाद इसे इन दोनों को इस तरीके से एक साथ सेट करके स्टिच कर देना है। ये प्लाजो हम बना रहे हैं। यहाँ देखिए यहाँ पर अगर आपका फ्लेयर वाला पार्ट बड़ा है तो प्लेट्स दे के आप अटैच कर लीजिए। यहाँ मैंने बेल्ट कट किया।
तो अब हम इसमें बेल्ट अटैच कर देंगे। तो ये देखिए हमने दोनों पल्लों को अटैच कर लिया है। अब जो बेल्ट हमने कट किया था उस बेल्ट को हमें इस तरीके से नीचे की तरफ से जोड़ते हुए ऊपर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद इसमें इलास्टिक हमें अटैच कर देना है और फिर दोनों साइड से इसे पकड़ के इस तरह से आसन वाले हिस्से को हम पहले सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद ये कुछ इस तरह का आ जाएगा, नज़र आएगा। फिर उसके बाद हमें जो हमारा जॉर्जेट वाला फैब्रिक है उस फैब्रिक को पकड़ते हुए हमें जो हमारा सेंटर का पार्ट है वहाँ पर थोड़ा सा हमको सिलाई लगाना होता है। यहाँ देखिए जिस तरीके से मैं बता रही हूँ, यहाँ से यहाँ तक हमको सिलाई लगा देना है। सिलाई लगाने के बाद हमें जॉर्जेट फैब्रिक को अंदर अंदर ही स्टिच करना है, यानी लाइनिंग को छोड़ के हमें जॉर्जेट फैब्रिक को स्टिच करना है। उसके बाद हमें लाइनिंग को भी स्टिच कर देना है। उसके बाद जो हमारे पास ये फैब्रिक बच रहा है उसमें हम नेक लाइन कट कर लेंगे। ये देखिए नेक के लिए मैं यहाँ पे पट्टी कट कर रही हूँ। पट्टी कट करने के बाद ये देखिए यहाँ पे स्टिच होने के बाद ये कुछ इस तरह का आएगा। तो यहाँ पर मैं दोनों ही नेक लाइन के लिए पट्टी को कट कर लेती हूँ इस तरीके से। जो भी आपके पास फैब्रिक बच रहा हो उससे आप कट करके निकाल लीजिए। यहाँ देखिए यहाँ पर डबल जोड़ आ रहा है। ये देखिए इस तरीके से अटैच करके मैं यहाँ पे नेक लाइन के लिए दो पट्टियाँ तैयार कर ली। यहाँ पर हमारा प्लाजो जो है बन के रेडी हो गया है। नीचे अंदर हमने सिलाई लगा दी है और ऊपर की साइड जो हमारा ये एरिया है इस पे हम पीको कर देंगे। ये देखिए हमारा प्लाजो बन के रेडी हो गया है। इस साइड हमको जो है जॉर्जेट है ये, इस पर पीको कर देंगे तो ये हमारा पूरा तैयार हो जाएगा। अब हम ऊपर के पार्ट की stitching कर लेते हैं। यहाँ पे मैं उरेबी पट्टी कट कर रही हूँ। जो भी बची हुई फैब्रिक है उसकी हम उरेबी पट्टी कट कर लेंगे। यहाँ पर नेक लाइन पे हमको ये पट्टी इस तरीके से अटैच करना है और दो प्लेट्स लगानी है। कंधे के ठीक बीचों बीच हमें प्लेट्स लगानी होती है। यहाँ पर लाइनिंग रखिए, फिर फैब्रिक रखिए। उसके बाद हमें जो है इस तरीके से, अगर आपको दिक्कत हो तो आप चारों ओर सिलाई लगा के इसे एडजस्ट कर सकते हैं। हमें इस तरीके से फैब्रिक पर नेक लाइन की पट्टी और दो प्लेट, कंधे के ठीक बीचों बीच पाँच इंच की प्लेट हमें लगानी होती है। ये देखिए यहाँ पे हमने जो है पट्टी को अटैच कर दिया है और ये हमारा कुछ इस तरह का तैयार हो रहा है। पट्टी लगाने के बाद हम देखिए ये कंधे के ठीक बीचों बीच जो है हमें इस तरीके से प्लेट्स देनी होती है। पाँच पाँच इंच की लेंथ पर आप इस तरीके से प्लेट दे दीजिए। जो हमारा फ्रंट पार्ट है वहाँ हम आर्म होल के पास भी यहाँ पर तीन इंच की लेंथ पर प्लेट्स लगा देंगे। इस तरीके से हमने प्लेट्स लगा दिया। अब जो हमारे ये फ्लेयर वाला पार्ट है इसकी हमें चारों किनारियों को स्टिच कर देना है। नॉर्मली हम घेरा स्टिच करते हैं तो दोनों को पकड़ लेते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें दोनों किनारी अलग अलग स्टिच करनी है। और ये देखिए हमारा फ्रंट पार्ट जो है प्लेट लगने के बाद कुछ इस तरह का नज़र आएगा।
यहाँ पर हमने दोनों ही पार्ट के कंधे को अटैच कर देना है। यहाँ पर हमारा जो है इस तरीके से, और अब जो हमने उरेबी पट्टी कट करी थी उसको हमें आर्म होल से इस तरीके से जोड़ते हुए सिलाई लगा देनी है और फिर उसे पलट करके हमको फ्रेश सिलाई लगा देनी है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हमने जो घेरा था वो हमने स्टिच कर लिया है। सिलाई लगने के बाद अब हमें इस पे समोसा लेस आती है। आप चाहें तो जिस तरह का डिज़ाइन चाहें उस तरह की लेस लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे हल्की लेस लगाऊंगी। और आर्म होल पर यहाँ देखिए मैंने पट्टी अटैच कर दी है। अब इस पे हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। अगर आप चाहें तो तोड़पाई भी कर सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पर हमने इसे सिलाई लगा दिया। ये कुछ इस तरह का आ रहा है। यहाँ पे हमने टिच बटन की पट्टी लगा दी है। तो ये कुछ इस तरीके का आया है। अब हमें फिटिंग का निशान लगाना है। तो आप पहले फिटिंग का निशान लगा लीजिए, जितनी चौड़ाई आपको चाहिए वो आप फिटिंग का यहाँ पर निशान लगा लीजिए। क्योंकि ये नायरा स्टाइल में बन रहा है तो आपको फिटिंग का निशान पहले लगा लेना है। उसके बाद सीधी साइड भी इस निशान को हल्का हल्का मार्क कर लेना है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से नीचे की तरफ आप जो है हल्का हल्का मार्क कर लीजिए जो भी आपका निशान है फिटिंग का। अब जो हमने फ्लेयर तैयार किया था उस फ्लेयर को हमें इसके साथ जोड़ना है। ये देखिए हमने लेस लगा के तैयार कर दिया है। अब इस फ्लेयर को हमें इसके साथ जोड़ना है। जो मार्क हमने लगाया था कमर से, हमें उस निशान के अंदर अंदर ही इसको इस तरीके से अटैच करके सिलाई लगानी है। यहाँ देखिए, यहाँ पे हमने इसे अटैच कर दिया दोनों साइड और हमने फिटिंग भी लगा दी। अब ये कुछ इस तरह का नज़र आ रहा है। बहुत ही प्यारा ड्रेस बन के ये रेडी होगा। यहाँ पर देखिए चारों चाक के कोने पे हमने ये जो है लेस लगा दिया है। नीचे की साइड हम पीको कर तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है ड्रेस हमारी ये कुछ इस तरह से तैयार हुई है। समोसे लेस को मैंने नेकलाइन पर भी यहाँ लगा दिया है और यहाँ पर मैंने डोरियाँ लगाई हुई हैं कुछ लटकन बना करके। इस तरीके से दोनों चाक के पास मैंने यहाँ पे डोरी अटैच की हुई है। नीचे की साइड मैंने यहाँ पीको कर दिया है। नेकलाइन पर भी मैंने समोसा लेस लगाया हुआ है और यहाँ पर देखिए बैक साइड भी मैंने डोरी दी हुई है और लटकन हमने ये प्यारा सा बनाया है। तो इस तरह का ड्रेस जो है हमारा ये बन के रेडी हुआ है। पीको भी कर दिया है हमने इसमें और ये हमारा प्लाजो था, इसमें भी हमने इस तरीके से पीको कर दिया है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये ड्रेस अच्छी लगी होगी। तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये ड्रेस कैसी लगी।